Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम nifty 50 और Bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में nifty 50 और Bank Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप nifty 50 या Bank Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको निफ्टी और Bank Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेवल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूँ उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूँ। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है nifty 50, Bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में।
दोस्तों शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। 20.82 पे काम कर रहा है, लगभग लगभग 1% अप देखने को मिल रहा है हमें इंडिया विक्स। nifty 50 और Bank Nifty दोनों में गेन है, बट nifty Bank Nifty के मुकाबले में बहुत बढ़िया गेन देते हुए नजर आ रहा है। 14,344 पे क्लोजिंग, लाइफ टाइम हाई नया बनाते हुए आज के दिन में 207 पॉइंट्स का एडिशन देखने को मिल रहा है। Bank Nifty क्या कर रहा है, 32,086 के आसपास में हाई कितने का बनाया, हाई बनाया लगभग लगभग 32,298 के आसपास का, सिर्फ और सिर्फ 130 पॉइंट्स एडिशन देखने को मिल रहा है। समटाइम्स it feels जब निफ्टी और Bank Nifty में इस तरह का रिलेशनशिप देखने को मिलता है तो ये समझ में आता है कि समटाइम्स की शायद से इंडेक्स मैनेजमेंट हो रहा है, but we do not have any proof of it, definitely we can't blame anyone for this. दोनों के दोनों futures Nifty and Bank Nifty premium पे काम करते हुए नजर आ रहे हैं। बढ़िया दिन आज के लिए था निफ्टी के लिए, आज का दिन बढ़िया था निफ्टी के लिए बेसिकली।
आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं डेरिवेटिव डेटा। एक सरप्राइजिंग फैक्टर है आज डेरिवेटिव डेटा के अंदर में और उसके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले शुरू करते हैं एफआईआई के लॉन्ग पोजीशन से। एफआईआई लॉन्ग पोजीशन दो दिन से कंटिन्यूसली इंक्रीज कर रहे हैं, आज के दिन में भी इंक्रीज किया है, 1.85% इंक्रीज किया हुआ है, अब हो गए हैं 81.45% पे। सो, अब थोड़ा सा you know 82 के आसपास में जाते हैं, 82 से ऊपर जाते हैं, थोड़ा सा कॉशियस हो जाना चाहिए। कितना आप लॉन्ग करोगे, कभी ना कभी तो शॉर्ट बनाओगे। और अब तो बजट वाला माहौल भी आने वाला है, जैसे अभी फिलहाल के टाइम पे 8 तारीख, सो 11 तारीख को नेक्स्ट ट्रेड होगा, अब 20 दिन बचेंगे बजट को, तो डेफिनेटली वो मूड माहौल उस हिसाब से बनता हुआ नजर आ सकता है। इंडेक्स में बात करें, इंडेक्स फ्यूचर के अंदर में एफआईआई ने दमदार खरीदारी की है, 1132 करोड़ रुपए की खरीदारी की है, जो कि पिछले कुछ दिनों में 217 माइनस 295 माइनस 176 के आसपास में हुआ करता था। तो इंडेक्स के अंदर में दमदार खरीदारी हुई है और वो रिजल्ट ऐसा लग रहा है कि वो खरीदारी कुछ यहीं देखने को मिल रही है निफ्टी के अंदर में, जिस तरह से निफ्टी ने क्लोजिंग दी हुई है। अगर स्टॉक फ्यूचर के बारे में बात करें तो स्टॉक फ्यूचर के अंदर में 684 करोड़ की बाइंग हुई है अगेंस्ट 170 करोड़ यस्टरडे। इंडेक्स ऑप्शन जो एक टेंशन वाली बात थी, क्यों बात थी? क्योंकि इंडेक्स बाय हो रहा था और अगर इंडेक्स बाय होता है तो मोस्टली वो हेजिंग के लिए किया जाता है। सो अगर इंडेक्स बाय किया जा रहा था यानी कहीं ना कहीं राइटिंग कम होते हुए नजर आ रही थी। 2725 करोड़ की बाइंग कल के दिन में, 8077 करोड़ की बाइंग एक दिन पहले थी। आज के दिन में वो 2.25 करोड़ की बिकवाली में नजर आई। सो पॉजिटिव डेटा है। अगर एफआईआई के बारे में बात करें, long position, index future, stock future के बारे में बात करें तो ओवरऑल यहां से तो पॉजिटिव इंडिकेशन निकलते हुए आ रहा है। सरप्राइजिंग फैक्टर क्या है, एफआईआई कैश के अंदर में 6029 करोड़ की बाइंग करता हुआ नजर आया हुआ है, जो कि 3 डिजिट के अभी तक नंबर आ रहे थे कुछ दिनों से। अब इसके अंदर में चेक करना पड़ेगा कि कोई बल्क डील तो नहीं है, मैंने वो अभी तक चेक नहीं किया है, पर कोई क्या बल्क डील तो नहीं है। ओवरऑल पॉजिटिव लग रहा है यहाँ से भी। और डीआईए एज यूजुअल जब एफआईआई बाय करता है तो डीआईआई भी सेल करता है, तो 2372 करोड़ की सेलिंग डीआईआई की तरफ से आई है। So as usual FII positive, DII negative trend में काम करते हुए नजर आ रहा है। Put call ratio, put call ratio देख लीजिए। अच्छा, कल गलती से मैंने आपको पुट कॉल रेशियो मैंने जो मेंशन किया हुआ था वो रॉन्ग मेंशन कर दिया था, बाद में मैंने चेक किया उसे। So put call ratio actually कल के दिन में 1.45 के आसपास में था, जो कि बढ़ के 1.70। सो आज के पूरे डेटा को अगर रीड करें और पूरे डेटा को समझने की कोशिश करें तो एफआईआई आपको पॉजिटिव नजर आएंगे, डीआईआई निगेटिव नजर आएंगे और पीसीआर कॉशियस नजर आ रहा है। 1.70 मतलब ये इंडिकेशन है कि ऊपर की तरफ झटका लगने वाला है, दिन के अंदर में एक डीप मिल सकता है आपको एंट्री करने के लिए। फिलहाल बाय ऑन डिप्स है कि नहीं है वो तो चार्ट पे समझने की कोशिश करेंगे, पर पहले समझ लेते हैं आज के दिन में हमने कौन सा ट्रेड इनिशिएट किया था।
दोस्तों ट्रेड के बारे में बात करें तो ट्रेड आज के दिन में कोई इनिशिएट नहीं किया था। क्यों नहीं इनिशिएट किया था? आ, पहले तो हमने कल लॉन्ग पोजीशन बनाई हुई थी, आज ओवरनाइट रखा हुआ था, उसे स्क्वायर ऑफ कर दिया मॉर्निंग में ही। सो Bank Nifty लिया हुआ था thirty two thousand, thirty two thousand C buy किया था इस वीक का हमने कल के दिन में। सो फोर फिफ्टी के आसपास में बाइंग था, उसे फोर एटी में हमने निकाला। एंड निफ्टी 14,200 का कॉल ऑप्शन लिया था हमने, आ, दो बार में लिया गया था इसे, one thirty and one hundred nine rupees average किया गया था इसे। सो ये हमने बेसिकली वन थर्टी के आसपास में निकाल दिया। एंड एक्चुअली ये निकालना नहीं चाहिए था, लेकिन जिस मैं आपको चार्ट पे एक्सप्लेन करूंगा क्यों मुझे एग्जिट करना पड़ा वहां से। Bank Nifty, yes bank Nifty weak नजर आ रहा है, सो फोर एटी वहां पे थोड़ा सा प्रॉफिट बुक होते हुए नजर आए। सो फ्रेंड्स, अगर आपने प्लेटिनम मेंबरशिप ली हुई है यूट्यूब के थ्रू तो डेफिनेटली आपको ये मैसेजेस आपको मिल रहे होंगे यूट्यूब के कम्युनिटी टैब पे। अगर आपने हमारे वेबसाइट के थ्रू लिया है तो आपको व्हाट्सएप पे ये मैसेजेस मिल रहे होंगे। अगर नहीं मिल रहे हैं तो eight two nine one eight zero two nine two six के ऊपर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप भेज सकते हैं, मैसेज भेज सकते हैं, ताकि मेरी टीम आपको ये मैसेज आपके व्हाट्सएप पे डिलीवर करने में हेल्प कर सके। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझने की कोशिश करते हैं निफ्टी एंड Bank Nifty दो दिन की छुट्टी के बाद में, और सबसे इंपॉर्टेंट है नया इंडेक्स आने के बाद में किस माहौल में नजर आएगा, क्योंकि जो नया इंडेक्स आ रहा है मैं ऐसा एक्सपेक्ट कर रहा हूं डेफिनेटली ये चीज होगी भी, थोड़ा सा वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन होगा, और जब वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो डायरेक्ट इंपैक्ट आपके प्राइजेस पे पड़ेंगे, तो एक इंपैक्ट उसका देखने को मिलेगा हमें मंडे ट्यूसडे के दिन में। सो, समझने की कोशिश करते हैं क्या हो सकता है आने वाले दिनों में निफ्टी एंड Bank Nifty में। सो, दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Bank Nifty के बारे में। निफ्टी का भी ऑलरेडी शेयर किया है, जो आपको ऊपर कार्ड पे क्लिक करके देखने को मिल जाएगा। निफ्टी एंड Bank Nifty दोनों की चाल बिल्कुल ही अलग लग रही है। निफ्टी ब्रेकआउट देता हुआ नजर आया, लेकिन Bank Nifty हायर लेवल, जो इस लेवल पे ओपन हुआ वही हाई पॉइंट था, और उसके बाद में कंटिन्यूसली लोअर लो बनाते गया। In fact I was thinking कि अगर एक बार ये क्रॉस करे तो शायद ब्रेकआउट आएगा और ऊपर के Levels देखने को मिलेंगे, थ्री थर्टी फाइव देखने को मिल जाए, पर ऐसा कुछ होते हुए नजर नहीं आया। और आप देखेंगे अगर तो आपको क्लियर कट एक चीज यहाँ पे समझ में आएगी। Let me remove this. आप देखिए ये ट्रेंड लाइन के चलते हुए हम एकदम क्लियरली नीचे की तरफ जाते हुए नजर आए, नीचे की तरफ से बाइंग भी देखने को मिली। क्या इसे पॉजिटिव लेना चाहिए, निगेटिव लेना चाहिए? ये वही स्टोरी है जहां पे आधा ग्लास पानी आपको half full and half empty दिखता है। कंसोलिडेशन आप बोल सकते हैं, थर्टी टू थाउजेंड के ऊपर हम क्लोजिंग दे रहे हैं, एडिशन है पॉइंट के अंदर में, ये पॉजिटिव पॉइंट है। सो थर्टी टू थाउजेंड के ऊपर हम जब तक टिके हुए, या to be on the safer side जब तक हम thirty, thirty one thousand seven hundred and eighty के ऊपर काम कर रहे हैं तब तक हम पॉजिटिव ही रहेंगे Bank Nifty के अंदर में। नीचे के मूवमेंट मिलेंगे, बाइंग देखने को मिलेगी। अभी भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि इस वीक के अंदर में थर्टी टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड जो लाइफ टाइम है वो टूट जाना चाहिए, वो टूटना चाहिए। सो शॉर्ट नहीं करना है, ऊपर की तरफ से शॉर्ट नहीं करते हैं। थर्टी वन थाउजेंड सेवन एटी के आसपास में मिला, लॉन्ग करेंगे। थर्टी वन थाउजेंड, थोड़ा सा डीप है, थर्टी वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, ये <clears throat> माफ करिए 31,600 की बात करें, 31,600 ये टूटा एक बार तो 31,300 तक के Levels भी देखने को मिल सकते हैं। एनी हाउ, जिस तरह से Bank Nifty बीच में इतना दिन टाइम बिता रहा है, thirty, thirty, one thousand two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred सब बढ़िया सपोर्ट का काम कर रहा है, तो कहीं ना कहीं से तो रिवर्सल आना है दोस्त। इंपॉर्टेंट 31,600 है, 31,300 के पास गए, आंख बंद करके लॉन्ग करिए, और अगर गए भी इन Levels पे तो आप ज़्यादा देर तक टिकते हुए नजर नहीं आओगे, तुरंत बाउंस बैक देखने को मिलेगा आपको। शॉर्ट नहीं करूंगा मैं Bank Nifty को क्योंकि ये Levels मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं फिलहाल। डेली कैंडल भी अगर आप देखें तो डेली कैंडल पे higher high higher low continue है। ये दिख रहा है, कल के दिन में भी दिखा था, उसके एक दिन पहले भी दिखा था और आज के दिन में भी दिखा कि ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग सेम डे देखने को मिल जाती है। लेकिन ये अगर सेम वे कंटिन्यू करता है, सेम ट्रेंड में काम करता है, तो डेफिनेटली आपको 32,600 के Levels 2-3 दिन में देखने को मिलेंगे Bank Nifty के अंदर में। तो अभी भी स्ट्रक्चर पॉजिटिव है, कॉन्फिडेंट कैंडल है, सो यस लॉन्ग किया जा सकता है Bank Nifty के अंदर में। Option Chain समझिए, Option Chain में हमने क्लोजिंग कहाँ दी, हमने क्लोजिंग 32,084 यानी 32,100 हमारा एट द मनी होगा। Let's talk about 32,100 as at the money. Position कम मिलेगी यहाँ पे, कॉल साइड में 12,745 का ओपन इंटरेस्ट है एंड पुट साइड में 8,556 का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। 32,000 पे 31,805 इन द मनी में आपको ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। 34,295 32,500 पे एंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 33,000 पे कल भी था और आज भी दिखाई दे रहा है वहां पे। बीच में 32,100 के ऊपर अगर आप आते हैं तो 19,000, 14,000, 11,000 के भी ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा कुछ खास पोजीशन देखने को नहीं मिल रही है। क्वाड्रेंट 1 के अंदर में लॉन्ग बना है, क्वाड्रेंट 2 के अंदर में भी लॉन्ग बनते हुए नजर आ रहे हैं। अगर पुट साइड देखेंगे तो पुट साइड में आपको पोजीशन 32,272 का 32,000 पे देखने को मिल रहा है एंड देन 30,960 का ओपन इंटरेस्ट आपको 31,500 पे एंड 31,000 पे 21,784 का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। बीच में कुछ खास पोजीशन नहीं है। राइटिंग हुई है क्वाड्रेंट 2 के अंदर, माफ करिए 3 के अंदर में एंड 4 के अंदर में, दोनों में राइटिंग देखने को मिल रही है। सबसे ज़्यादा एक्टिविटी जो देखने को मिल रही है वो है लॉन्ग बनते हुए 32,200 पे कॉल साइड में एंड पुट साइड में सबसे ज़्यादा एक्टिविटी जो है वो थोड़ा डीप है, माफ करिए 10,534 का 32,000 पे देखने को मिल रहा है। सो ओवरऑल अभी भी पोजीशन थोड़ी सी यू नो बहुत ही कॉन्फिडेंस वाली पोजीशन नहीं है Bank Nifty में। मंडे के दिन में पोजीशन बनती हुई नजर आएगी। देखते हैं कैसा इंपैक्ट होता है न्यू इंडेक्स का इसके ऊपर में, क्योंकि फाइनेंशियल रिलेटेड ये भी है और फाइनेंशियल रिलेटेड वो भी इंडेक्स आ रहा है। तो निफ्टी का मूवमेंट वहां पे ज़्यादा होता है, आई मीन टू से निफ्टी का वॉल्यूम वहां पे ज़्यादा मूव होता है कि Bank Nifty का ज़्यादा वॉल्यूम मूव होता है, वो भी एक देखने लायक रहेगा। सो आज के वीडियो में बस इतना ही। होप Bank Nifty का वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। अगर व्यू पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। At the same time thank you very much for being with us as a subscriber, as a platinum member. Hope आप बेनिफिट को एंजॉय कर रहे होंगे। होप आने वाला वीक, आने वाली एक्सपायरी आपके लिए जोरदार हो और आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.